कुंवर नारायण के जीवन परिचय के अंतर्गत आप सबसे पहले जानिए कि इनका जन्म कहाँ हुआ था। तो इनका जन्म हुआ था उत्तर प्रदेश के फैजाबाद जिले के अंतर्गत। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के फैजाबाद जिले के अंतर्गत। जो जन्म की जो तारीख है इनकी है 19 सितंबर 1927। 19 सितंबर था और 1927 के दिन उत्तर प्रदेश आ, के फैजाबाद जिले में इनका जन्म हुआ। इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा और दीक्षा है वह घर पर ही प्रारंभ हुई। इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा है, पढ़ाई शुरुआत की जो शुरुआती पढ़ाई है वहाँ कहाँ पर आरंभ हुई इनकी? घर से ही हुई। आपने उन्नीस सौ इक्यावन में लखनऊ विश्वविद्यालय से अंग्रेजी साहित्य में एमए किया। इन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में फिर अंग्रेजी साहित्य से लखनऊ जो विश्वविद्यालय उससे क्या किया, एमए किया। और इनकी जो मृत्यु नब्बे वर्ष की उम्र में हुई और जो तारीख थी वहाँ थी 25 नवंबर 2017 में इनकी मृत्यु हुई। तो टोटल कुल मिलाकर आप बोल सकते हैं कि इनका जो जन्म है वहाँ 19 सितंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को उत्तर प्रदेश के फैजाबाद जिले में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा घर पर ही आरंभ हुई। आपने उन्नीस सौ इक्यावन में लखनऊ विश्वविद्यालय से एमए अंग्रेजी साहित्य में एमए किया और इनकी मृत्यु नब्बे वर्ष की उम्र में 25 नवंबर 2017 में हो गई। अब चलते हैं रचना की ओर। रचनाएं के अंतर्गत आपसे दो पूछी जाती है, फिर भी मैं चार पांच लिखता हूं ताकि आप आसानी से समझ में आ जाए। अपने सामने, कविता के बहाने, इन दिनों, चक्रव्यूह, आज और आज से पहले। कोई भी आपको जो अच्छा लगे वह रचनाएं लिख दीजिएगा। अपने सामने, आज और आज से पहले, चक्रव्यूह, इन दिनों, कविता के बहाने, कोई भी दो तीन उतार लीजिएगा। भाव पक्ष की ओर बढ़ते हैं। तो भाव पक्ष क्या है इनका? देखिए, भाव का मतलब होता है अंदर के विचार, किस तरह के विचार के व्यक्ति थे। तो कुंवर नारायण जी ने अपनी पूरी काव्य यात्रा में मानवीय संबंधों को एक नई तरह से परिभाषित किया है। जो कुंवर नारायण जी है, इन्होंने अपनी जो पूरी काव्य यात्रा है, यानी जितने भी इन्होंने काव्य लिखे, उनके अंतर्गत मानवीय की जो संबंध है, मानवता है, उसको एक अलग तरीके से परिभाषित किया है। इन्होंने समय समय पर सत्ता की राजनीति पर तीक्ष्ण प्रहार किया। अवसर आने पर इन्होंने राजनीति की जो सत्ता की राजनीति है, जो लोग भ्रष्टाचार फैलाते हैं, उन पर क्या किया था, तीक्ष्ण प्रहार किया। इनकी रचनाएं संवेदनशीलता एवं अहिंसा की दृष्टि में गुथी हुई है। तो इस तरह इसका भाव पक्ष लिख सकते हैं। अब देखते हैं कला पक्ष। इन्होंने अपने काव्य में छंद अलंकारों का प्रयोग किया है। किसका प्रयोग किया है? छंद का प्रयोग किया और अलंकारों का प्रयोग किया है। तथा इनकी जो भाषा है वह सरल है तथा चुटकुली भी है साथ ही साथ। तो कला के अंतर्गत आती है, इन्होंने किस कला के द्वारा अपने काव्य की रचना की।
तो इनकी जो कला थी वो क्या थी, छंदों का और अलंकारों का प्रयोग किया इन्होंने अपने काव्य में, और इनकी जो भाषा है वह सरल और चुटकुली है। साहित्य में स्थान, इनका साहित्य में स्थान क्या है, एक अद्वितीय है, सर्वोपरि स्थान है। जैसा कि आप हर वीडियो में देखते होंगे कि साहित्य में स्थान सबका सेम है लगभग पूरी तरह। हिंदी साहित्य सदा ही ऋणी रहेगा। तो सिंपल सी बात है, यह जरूरी नहीं कि यही लाइन लिखे आप, हिंदी साहित्य सदा ही ऋणी रहेगा, आप बदल भी सकते हैं कि इन्होंने जो रचनाएं हमको प्रदान की है इनके लिए ये सदा ही हमारे लिए स्मरणीय रहेंगे। इस तरह से भी आप लिख सकते हैं। यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने नोट कॉपी में लिख लीजिएगा। रचनाएं, फिर है भाव पक्ष, फिर कला पक्ष और साहित्य में।